Hello everyone, I am Shivani Solanki and I welcome you all to the PW Law Wallah YouTube channel, जहां पे डिस्कस करेंगे एक ऐसा सवाल जो कि हमारे जुडिशरी एस्पिरेंट्स के मन में बहुत बार आ चुका है कि आखिर जुडिशरी में हम अपने इंटरव्यू की तैयारी कब शुरू करें। जनरली ये क्वेश्चन बहुत स्ट्रांगली स्टूडेंट्स को फील होता है जब वो मेंस की तैयारी कर रहे होते हैं। क्या इंटरव्यू की तैयारी मेंस के बाद हो सकती है? आंसर है नहीं, क्योंकि इंटरव्यू की तैयारी कभी भी आप मेंस के बाद नहीं कर सकते। इंटरव्यू की तैयारी उस दिन शुरू हो जाती है जिस दिन आपने जुडिशरी का सपना देखा है। पहले समझेंगे इंटरव्यू का मतलब क्या होता है। Interview means to take an insight into the candidate. Exactly candidate है क्या? उस इंटरव्यू के दौरान इंटरव्यू ये जानने की कोशिश करता है कि आप इंटरनल एंड एक्सटर्नल एग्जैक्टली कैसे पर्सन हैं। Are you capable enough? क्या आप एक वो पर्सनालिटी, एक वो ऑरा होल्ड करते हैं जो कि एक जज होल्ड कर सकता है या करता है हमेशा? वही चीज इंटरव्यूअर जानना चाहता है। इंटरव्यूअर आपको दो तरीके से जज करेंगे, पहला है इंटरनल एंड दूसरा है आउटर। आउटर मीन्स आपने किस तरीके से कपड़े पहने हैं, आपकी साज सज्जा कैसी है, आपका बॉडी लैंग्वेज कैसा है, आप किस तरीके से बात कर रहे हैं, आपके देखने का तरीका क्या है, आपका जेस्चर क्या है। एंड अगर मैं इंटरनल इंटरव्यू की बात करूं, that means वो ये देखना चाहते हैं कि आप इनसाइड एक पर्सनालिटी होल्ड करते हैं जज की। अलॉन्ग विद that आपके क्या कॉन्सेप्ट्स हैं सोसाइटी को लेके, क्या कॉन्सेप्ट है आपका न्याय को लेकर। अगर बात करें क्या वो हमसे डायरेक्ट प्रोविजंस पूछते हैं, पूछते डेफिनेटली है, बट ऑब्जेक्टिव मेन होता है आपकी पर्सनालिटी चेक करना, क्योंकि प्री और मेंस ऑलरेडी आपका नॉलेज चेक हो चुका है। इंटरव्यू में जो सबसे बड़ी गलती स्टूडेंट्स करते हैं कि खुद को नहीं पहचानते। पहले सबसे पहले खुद को जानो, तो बहुत सारे सवालों के जवाब आपको स्वतः ही मिल जाएंगे। कौन हो आप, क्यों जुडिशरी में आए हो, क्या चाहिए आपको इस जुडिशरी से, और क्यों आप अगर उस पर्टिकुलर सीट पे आ जाते हो या वो पर्टिकुलर सीट आपके द्वारा फिल की जाती तो आप आखिर ऐसा सोसाइटी को क्या प्रोवाइड करने वाले हो। अगर आपके पास खुद के पास इन चीजों के जवाब है, your why for cracking the judiciary is very clear, तो आपको इंटरव्यू में इन सवालों के जवाब की भी क्लैरिटी मिलेगी, क्योंकि इंटरव्यू में कभी भी आप चीजों को गुमराह करके नहीं पेश कर सकते। You have to be very honest to yourself. अगर आप खुद से ऑनेस्ट है तो जाहिर सी बात है कि जुडिशरी में आपके आंसर्स भी बहुत ऑनेस्ट आने वाले हैं। आप फैब्रिकेटेड आंसर्स नहीं दे सकते हो जो कि आपकी पर्सनैलिटी से मैच ही ना करे। कई बार इंटरव्यू में आपकी हॉबीज के बारे में पूछा जाता है, आप एग्जाम में इतने ज्यादा मग्न हो जाते हो कि कई बार अपनी हॉबीज होते हुए भी भूल जाते हो या उन पे वर्क नहीं कर पाते। So make sure that during your judiciary preparation आप कोई ऐसी एक हॉबी को इंटैक्ट करके पकड़ के रखे जिसको आप लगातार प्रैक्टिस भी कर रहे हैं, जिसका एक बेसिक नॉलेज आपके पास है, क्योंकि हॉबी के रिगार्डिंग आपको बेसिक नॉलेज जरूर वो पूछेंगे, हो सकता है कि थोड़ा एडवांस नॉलेज भी जाने। हमने पहले ही कह दिया था कि डायरेक्ट प्रोविजंस या फिर लीगल नॉलेज का जो एग्जाम है वो प्री और मेंस में हो चुका है। आपसे स्पेसिफिकली इंटरव्यू के दौरान ये चीजों के क्वेश्चंस हो सकता है रखे जाएं, ऐसा नहीं है कि नहीं रखे जाएंगे, रखे जाएंगे, लेकिन remember this thing, knowledge is also part of personality. तो ऐसा नहीं है कि हम लोग डायरेक्ट प्रोविजंस पढ़े ही ना या चीजों को ध्यान ही ना रखें। जब भी ऐसे सवाल रखे जाते हैं स्टूडेंट्स के सामने, उनको सबसे ज्यादा डर डे वन से ये हो जाता है कि हम उन सवालों के जवाब दे पाएंगे या नहीं दे पाएंगे।
तो सबसे पहले आपको ये समझना है कि आप प्री और मेंस निकाल के आए, मतलब आप नॉलेज तो होल्ड करते हैं। प्रॉब्लम कहाँ आता है? प्रॉब्लम आता है डिलीवरी में, प्रॉब्लम आता है एग्जीक्यूशन में। तो जाहिर सी बात है कि जो चीज अभी तक आपने लिखी है एंड ऑन पेपर ही देखा, उस चीज को अब आपको बोल के बताना है। तो जब भी आप इंटरव्यू में या इंटरव्यू के लिए उन बेरेट के प्रोविजंस को समझाने के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आपको उसकी तैयारी भी वैसे ही करनी है जैसे कि आप वाकई में किसी पर्सन को वहां एक्सप्लेन करने वाले हैं। That means बेरेक के सारे प्रोविजन आपको बोल बोल कर खुद को एक्सप्लेन करने हैं, लोगों को समझाने हैं, क्योंकि अल्टीमेटली आप इंटरव्यू में वहां बोल के बताने वाले हैं, you have nothing to write over there. तो आपको अपनी जोन या मैं कहूं आपकी रिदम, आपकी टोन इस तरीके से होनी चाहिए, इस तरीके से आप अपने सराउंडिंग एक माहौल क्रिएट कर ले that no matter whichever provision is asked to you, आप उस प्रोविजन का आराम से अच्छे से उत्तर दे सके। ध्यान रखना, पूरा इंटरव्यू पैनल सिर्फ और सिर्फ आपके लिए बैठा है, आपको सुनने के लिए बैठा है। तो पूरी शांतिपूर्वक, धैर्यपूर्वक आपको उत्तर देना है, बिल्कुल भी फंबल नहीं करना है, डरना नहीं है, पेशेंस के साथ आंसर देना है। क्योंकि जैसे ही आप अपने स्टार्टिंग के वर्ड्स में फंबल करते हैं, फॉर श्योर आपका पूरा स्पीच खराब हो जाएगा। तो पहला वो सेंटेंस जब आप बोलने जा रहे हो इंटरव्यू में, वो इतने कॉन्फिडेंस के साथ होना चाहिए कि अगला पूरा स्पीच आपका अच्छा जाए। क्योंकि अगर स्टार्टिंग के कुछ वर्ड्स या सेंटेंस आपने फंबल करते हुए डर के साथ या वो नर्वसनेस अपनी आवाज की पैनल के सामने जाहिर कर दी, तो फॉर श्योर कि आपका जो पूरा, अ, इंटरव्यू का सेशन रहने वाला है वो उसी लय में जाने वाला है। एक गलती जो अक्सर स्टूडेंट्स करते हैं इंटरव्यू का फॉर्म फिल करते हुए कि कई बार जो डिटेल्स है उसमें कुछ भी फिल कर देते हैं। ये गलती आपको नहीं करनी है। जब भी वो इन्फॉर्मेशन, वो माइन्यूट टू माइन्यूट डिटेल आप फिल कर रहे हैं, बहुत ज्यादा ध्यान रख के फिल करना है, क्योंकि ध्यान रखना है क्योंकि फॉर्म में जो कुछ भी लिखा होने वाला या जो कुछ भी लिख रहे हैं वो आपके इंटरव्यू के रूम में पहुंचने से पहले ही पैनल के पास पहुंच जा चुका होगा। मतलब पैनल आपसे उस माइन्यूट टू माइन्यूट डिटेल के बारे में कुछ भी पूछ सकते हैं। That means you ought to have information about everything that you are writing about yourself. आप खुद को जाने बिना इंटरव्यू में नहीं जा सकते। स्पेसिफिकली अपने सराउंडिंग्स के बारे में जो आपने लिखा है, आपकी हॉबीज, आपकी स्कूल, आपकी कॉलेज, कौन से एक्ट के तहत वो कॉलेज स्टैब्लिश है, कौन से रूल्स एंड रेगुलेशन उसको गवर्न करता है, क्या वो सेंट्रल यूनिवर्सिटी, क्या वो स्टेट यूनिवर्सिटी, क्या वो डीम्ड यूनिवर्सिटी, क्या वो प्राइवेट यूनिवर्सिटी है, और पर्टिकुलरली आपके कॉलेज स्टैब्लिश कब हुए हैं, कौन उनके प्रिंसिपल्स हैं। ये बहुत बेसिक चीजें आपको कई बार अपनी स्कूल की प्रेयर्स भी पूछी जा सकती है। तो कुछ ऐसी बेसिक चीजें जिनसे हमारा बचपन या हमारा लॉ ग्रेजुएशन के दौरान जो, जो भी टाइम रहा है वो बहुत ज्यादा जुड़ा हुआ रहा है। तो वो चीजें आपको याद रखना, जाहिर सी बात है वहां पूछा जा सकता है। आपको अपनी प्रैक्टिस के बारे में पूछा जा सकता है, आपको अपनी इंटर्नशिप्स के दौरान के बारे में पूछा जा सकता है, क्या एक्सपीरियंसेस आपके वहां रहे और वो एक्सपीरियंस होल्ड करने के बाद एग्जैक्टली आपने जुडिशरी में आने का प्लान क्यों किया है। हमेशा इंटरव्यूअर ये कोशिश करेंगे कि जो भी आप जवाब दे रहे हैं उसी में से एक नया सवाल बना लें। तो आपको ये मेक श्योर करना है कि कई बार इंटरव्यू इंटरव्यूअर के पर्सपेक्टिव से नहीं होके आपके पर्सपेक्टिव से हो सकता है क्या। हर जवाब आप ऐसा दें कि अगर उस जवाब में से कोई भी शब्द पकड़ा या कोई भी सेक्शन पकड़ा तो आप उसका भी जवाब दे पाए।
तो make sure before speaking each and every word कि आप क्या बोल रहे हैं, क्योंकि कई बार हम अपनी ही स्टोरी में कहीं गुमराह ना हो जाएं, अपनी ही स्टोरी में ना फंस जाएं। इसलिए be very honest to whatever you are speaking. आपकी पर्सनालिटी इन चीजों से ही पता चल जाएगी कि आप कितने ऑनेस्ट हैं। और रही बात नॉलेज की, स्पेसिफिकली लीगल नॉलेज की, बेरेक प्रोविजंस की, अगर आपको नहीं आता है तो आप साफ-साफ शब्दों में उनसे या तो समय मांग सकते हैं या फिर उन्हें ये बोल सकते हैं कि आप रिकॉल नहीं कर पा रहे, कहीं पढ़ा है या शायद आपने वो प्रोविजन कभी देखा नहीं है या सुना नहीं है। क्योंकि honesty is definitely a best policy और ऑनेस्टी भी आपके एक पर्सनालिटी का वहां पार्ट रहने वाला है कि आपने पैनल को गुमराह करने का या उनका समय बर्बाद करने का नहीं सोचा, रादर आपने एडमिट किया कि आपको किसी चीज की, किसी फैक्ट की नॉलेज नहीं है और आप उस पर और अध्ययन करने के लिए तैयार हैं। इस एटीट्यूड के साथ अगर आप चीजों को एडमिट करते हो तो डेफिनेटली वो आपके लिए प्लस पॉइंट रहेगा, माइनस पॉइंट तो डेफिनेटली नहीं रहेगा। सबसे बड़ी चीज, स्टूडेंट्स बोलने में डरते हैं कि हम वहां फंबल कर जाते हैं और जैसे ही फंबल करते हैं चीजें भूल जाते हैं। आपको इंटरव्यू में जाने से पहले बहुत सारे मॉक्स देने हैं। जरूरी नहीं कि आप हमेशा कोई इंस्टीट्यूट में जाके मॉक्स दें, कोई भी अनजान पर्सन को लेके बैठ सकते हैं अपने, अ, कोर्ट्स में जाके, अपने लीगल प्रोफेशन स्पेसिफिकली मैं कहूँ तो टीचर्स हो गए, आपके एडवोकेट्स हो गए, या कोई कंपेनियन हो चुके हैं, या फैमिली मेंबर्स जिनसे आपका इतना मेल मिलाप अच्छा नहीं है बट आपका एक थोड़ा सा डिस्टेंस है, क्योंकि जिनके साथ हम फ्रैंक होते हैं उनके साथ हम चीजों को थोड़ा लाइटली ले लेते हैं, बट लोग नोन हो स्टिल आपके रिश्ते में इतनी डिस्टेंस हो कि आप वहां पे एक मार्क ऑफ रिस्पेक्ट को वहां पे देखें। जहां मार्क ऑफ रिस्पेक्ट होता है, जहां मार्क ऑफ ट्रस्ट होता है, जहां थोड़ा सा डर होता है, वहां पे आपको सीरियसनेस ज्यादा आती है। तो ऐसे लोगों के सामने अपना मॉक्स देना शुरू करें, वहां पे चीजों को बोलने का प्रयास करें, खुद को रिप्रेजेंट करने का तरीका जो है वहां पे आप देखें। साथ ही साथ ये ध्यान रखना है कि इंटरव्यू के दौरान आपको नहीं पता कि आपका फर्स्ट नंबर आएगा या फिर आपका लास्ट नंबर आने वाला है। आपको कम से कम 6, 7, 8, 9 घंटे के लिए उस पर्टिकुलर प्रीमाइसेस में, बिल्डिंग में रहना है। That means आपको पूरी जो आपकी वेशभूषा है वो ऐसी होनी चाहिए जो आपको कंफर्टेबल फील कराए। उस दिन अपने शरीर पे कुछ भी ऐसा नहीं पहनना या नहीं लगाना जो कि आपको अनकंफर्टेबल फील कराए। जिस तरीके से आप हमेशा अपनी प्रोफेशनल लाइफ में रहे हैं या स्टूडेंट लाइफ में रहे हैं वैसे ही रहें। डेफिनेटली आपको जो अपनी यूनिफॉर्म रखनी है वो बहुत ही ज्यादा प्रोफेशनल रखनी है, जो कि ये बताए कि आप अपनी चीजों को लेकर कितना ज्यादा सिस्टमैटिक है, कितना ज्यादा क्लियर है, कितना ज्यादा जेन्युइन है। सबसे बड़ी बात इंटरव्यू में जो आपको ध्यान रखनी है, ऑनेस्टी। खुद से ऑनेस्ट रहें, पैनल से ऑनेस्ट रहें, हर जवाब आपको बहुत शांति से देना है, क्योंकि जब आप चीजों को बहुत आराम से पुट अप करते हैं तो आपके बैक ऑफ the mind में चीजें रिकॉल होनी शुरू हो जाती है। और प्रैक्टिस के साथ साथ आपको ये भी पता चलेगा जब कोई एक सेंटेंस में डिलीवर कर रहा हूं तो उसके बाद आने वाला सेंटेंस आपके दिमाग में ऑलरेडी कैसे प्रिपेयर्ड है। इसी के लिए आपको प्रैक्टिस करनी है, इसी के लिए आपको चीजें बोल बोल कर प्रैक्टिस करनी है, इसी के लिए आपको चीजें ये मेक श्योर करना है कि जितनी हो सकती है ऑर्गेनाइज्ड वे में आराम से करें। भागना नहीं है वहां पे। अगर आपने भागने की कोशिश की, अपनी गति बढ़ाने की कोशिश की, तो डेफिनेटली आप चीजें भूलेंगे और फंबल भी करेंगे। कोई भी वर्ड मिसप्रोनाउंस होने की वजह से आप डर जाते हैं। तो इस चीज से नहीं डरना है। जिस तरीके से आपने हमेशा से अपनी लाइफ में चीजों को प्रेजेंट किया है कॉलेजेस में, उसी तरीके से करें और विश्वास के साथ करें। Have confidence in yourself, have trust on whatever you have studied, have faith in yourself, have trust in whatever you have studied, have trust on the mentors who have mentored you, और डेफिनेटली आपका इंटरव्यू अच्छा जाएगा। आई होप कि ये interview tips आपके लिए हेल्पफुल होगी। मिलेंगे अगले सेशन में। Till then, thank you, thank you so much.